गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो The Hero हम लास्ट टर्न में पढ़ रहे थे, इस टर्न में कंटिन्यू करते हैं इसको। तो देखा था हमने कि रात में मदर और उनका बेटा जा रहा है, ऐसा बेटा इमेजिन कर रहा था। एंड वहाँ से सडनली कुछ लोगों की भागने की आवाज़ आती है। डर से वो कांपते हुए अपने आप को थॉर्नी बुशेस में हाइड कर रहे थे। तभी वो कहता है, मैं चिल्लाऊँगा। Don't be afraid mother, I am here. With long sticks in their hands and hair all wild about their heads, they come nearer and nearer. तो वो कहता है ऐसे अपने हाथों में छड़ियाँ लिए हुए और अपने बाल बिल्कुल ख़राब से इधर उधर और हमारे पास आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं। तभी मैं चिल्लाऊंगा, have a care you villains, एक कदम और एंड तुम सब मारे जाओगे। तो वो एक बार और चिल्लाते हैं और, और आगे आ जाते हैं। You clutch my hand and say, dear boy, for heaven's sake, keep away from them. फिर आप मेरा हाथ पकड़ के, वो अपनी मम्मी से कहता है, मम्मा फिर आप मेरा हाथ पकड़ के कहोगे, मेरे प्यारे बेटे भगवान के लिए उनसे दूर रहो। एंड मैं कहूँगा, मम्मा बस मुझे देखो। फिर मैं अपने हॉर्स को स्पर करूँगा एक वाइल्ड गैलप में, मीन्स मेरी, मेरा जो हॉर्स होगा वो एक छलांग लगाएगा और मेरी जो स्वॉर्ड होगी, मेरी तलवार वो निकालूंगा। And buckler clash against each other, means मैं अपने उससे अपनी तलवार निकालूंगा और लड़ाई इतनी ज़्यादा फियरफुल हो जाएगी मम्मा that it would give you a cold shudder, could you see it from your palanquin. कि फिर हमारी लड़ाई होगी एंड वो इतनी ज़्यादा फियरफुल, इतनी भयानक हो जाएगी कि आपको एक डर सा लगेगा, कोल्ड शडर लगेगा। क्या आप उसे देख पाओगे? कई उनमें से भाग जाते हैं और उनमें से कई को मैं पीसेस में काट देता हूँ। मुझे पता है आप बैठ के यही सोच रहे हो कि मेरा बेटा अभी तक इस टाइम तक मर चुका होगा, but I come to you all stained with blood and say mother the fight is over. And तब मैं आपके पास पूरा खून से लिपटा हुआ आऊँगा एंड बोलूँगा मम्मा लड़ाई ख़त्म हो गई। You come out and kiss me, pressing me to your heart, and you say to yourself, I don't know what I should do if I hadn't my boy to escort me. तब मैं जब आऊँगा लड़ाई करके, आप मुझे किस करोगे एंड मेरे को गले लगा के बोलोगे पता नहीं मैं क्या करती अगर मेरे पास तुम नहीं होते मेरे साथ। A thousand useless things happen day after day, and why couldn't such a thing come true by chance? It would be like a story in a book. अब वो ये सब बच्चों, बच्चे की इमेजिनेशन थी, वो अपनी मम्मी को इमेजिनेशन बता रहा है कि मम्मा मान लो हम लोग ऐसा ऐसा हुआ। फिर वो कहता है कि रोज़ हज़ारों यूजलेस चीज़ें हो सकती हैं, तो क्या गलती से ये जो मैंने स्टोरी सोची ये कभी सच नहीं हो सकती? ये तो एक बुक की कहानी की तरह होगी।
मेरा भाई कहेगा, is it possible? I always thought he was so delicate. Our village people would all say in amazement, was it not lucky that the boy was with his mother? तो मतलब मेरा छोटा भाई कहेगा या बड़ा भाई, जो भी मेरा भाई कहेगा कि अरे क्या ये सच में हुआ, मुझे लगता था ये बहुत नाजुक है। और विलेज के सारे लोग क्या कहेंगे बच्चों कि कितनी लकी बात है कि वो माँ अपने बेटे के साथ थी, उस बेटे ने उसे बचा लिया। चलिए अब इसके टिक द करेक्ट देखते हैं। वर्ड मीनिंग सिंपल है, आप कर लेंगे, अपनी फेयर नोटबुक में कीजिएगा। ये टिक द करेक्ट देखिए, चाइल्ड और उसकी मदर कैसे जर्नी पे जा रहे हैं? ऑप्शन 3, एक पैलिंक्विन में और एक हॉर्स में, एक पालकी और घोड़े से। नेक्स्ट है mother starts calling to all god because, भगवान को क्यों याद करने लग जाती है? क्योंकि वो बैंडिट से डर गई थी। Option number C, she is scared of the bandits. Next the poem is based on child's imagination, एक बच्चे की इमेजिनेशन पे बेस्ड है ये poem. So this was all children. Next हम बात करते हैं हमारे चैप्टर नंबर 13 की, जो है विमेन ऑन अर्थ। मैं आपको इसका शॉर्ट आइडिया दे दूं बच्चों। वर्ल्ड में विमेंस जितनी इम्पॉर्टेंट हैं, उनकी importance is about equal to the man. Sometimes ज़्यादा है बट हम उसे कंसिडर नहीं करते हैं, हैं। तो इस चैप्टर में हम सारी अर्थ की जो फेमस विमेंस हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल्स किए हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। मैं यहाँ पे आपको पेज नंबर 108 का कुछ ब्रीफ दे दे रही हूँ। मेक श्योर कि आप अपनी नेक्स्ट क्लास में उसे पढ़ के आओ। जो भी हम सबसे बड़ा challenge as a human face करते हैं, ठीक है, वो ये है कि जो नेचुरल वर्ल्ड है वो गायब हो रहा है। आधे ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जा चुके हैं सिविलाइजेशन के नाम पे, कई सारे flora and fauna means plants and wild life गायब हो चुकी हैं। इस वजह से ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन चुका है कि हम अपने फॉरेस्ट को कंजर्व करें इससे पहले कि ये बहुत ज़्यादा देर हो जाए। यहाँ पे इस चैप्टर में हम लोग कुछ ऐसी सक्सेस स्टोरीज पढ़ेंगे जो दिखाती हैं कि इंडिविजुअल और कम्युनिटी इनिशिएटिव्स, मतलब अगर कोई अकेला इंसान या पूरी कम्युनिटी अगर कोई कदम उठाए तो वो हमारी ग्रीन एसेट्स यानी जो हमारे पेड़ पौधे, हमारा फॉरेस्ट, वाइल्ड लाइफ, उन सबको बचाने के लिए कितना ज़्यादा कारगर हो सकता है। हर स्टोरी में एक वुमेन है जिसने एक रिमार्केबल रिजल्ट वो लेकर आई है फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए, और ये लेसन हर वुमेन को एक सल्यूट है। तो फर्स्ट हम पढ़ेंगे वांगारी मैथाई, जो फर्स्ट अफ्रीकन वुमेन है एंड द फर्स्ट एनवायरमेंटलिस्ट है तो नोबल प्राइज इन पीस जिन्होंने जीता है 2004 में। उनकी इंस्पिरेशन उनके बचपन के एक्सपीरियंस थे एंड जो रूरल में रहती थी केन्या के, वहाँ पे उन्होंने जो भी ऑब्जर्व किया था। जैसे जैसे वो बड़ी हो रही थी उन्होंने देखा कि फॉरेस्ट को काटा जा रहा है और कमर्शियल प्लांटेशन हो रही है, जिसकी वजह से सारी लोकल बायोडाइवर्सिटी मीन्स जितनी डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पीशीज़ उनके एरियाज़ में थी और जो फॉरेस्ट की कैपेसिटी थी वाटर को कंजर्व रखने की, वो ख़राब होती जा रही है। ठीक है, पे-, पेज नंबर 108 बच्चों ओपन करिए, आप उसको रीड करिए, तब आप मेरी बातों को समझ पाएंगे। 1977 में उसने, उन्होंने ग्रीन बेल्ट मूवमेंट स्टार्ट किया, responding to the needs identified by rural women, namely lack of firewood and clean drinking water, balanced diet, shelter and income. हुआ क्या, इन्होंने देखा कि जो पेड़ काट के उसकी जगह कमर्शियल क्रॉप्स उगाए जा रहे हैं, तो इसने देखा रूरल वुमेन को इससे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, उनको जलाने के लिए फायरवुड नहीं मिल रही है, ठंडा, अ, पीने के लिए साफ पानी नहीं मिल रहा है, ना ही उनकी डाइट बैलेंस्ड हो रही है, शेल्टर नहीं मिल रहा है, इनकम नहीं मिल रही है। किसको? वुमेन को। इसकी वजह से वुमेन के जो बेसिक नीड्स थी वो पूरी नहीं हो पा रही थी। और ऐसा क्यों था? क्योंकि उनका जो इमीडिएट एनवायरनमेंट था, जो फॉरेस्ट थे, उनको काट दिया जा रहा था एंड कमर्शियल क्रॉप्स उगाई जा रही थी। She came to understand that the, when the environment is destroyed, humans weaken their quality of life and that of future generation. उन्होंने देखा कि जब एनवायरनमेंट को डिस्ट्रॉय करते हैं तो ह्यूमंस की क्वालिटी ऑफ लाइफ ख़राब हो जाती है। इसके आगे बच्चों हम नेक्स्ट टर्न में पढ़ेंगे, आप इतना रीड करके आइएगा। Thank you.